जय हिंद साथियों, मैं हूं अरुण कुमार और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल, जिसमें आज का हमारा टॉपिक है भारत का भौगोलिक विस्तार, और जिसमें हम latitude, लॉन्गिट्यूड्स, भारत का अक्षांशीय latitudes को बोलते हैं अक्षांश, longitude को बोलते हैं देशांतर, जिसमें हम भारत का अक्षांशीय और देशांतर विस्तार पढ़ेंगे और कर्क रेखा और भारत की मानक समय रेखा के बारे में भी डिटेल से जानेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सपोज कीजिए कि ये दिल्ली है, दिल्ली में ये एक जगह है, यहाँ पे इसका एड्रेस आपको पता है, A B C D X Y Z कुछ भी हो सकता है, हाउस नंबर और लाजपत नगर, पिन कोड वगैरह। यहाँ यहाँ इस जगह का कोई एड्रेस है। तो अगर आप एक लेटर पे, लेटर हेड पे ये एड्रेस डाल के और उस लेटर को पोस्ट कर देंगे तो डेफिनेटली वो लेटर यहाँ ज़रूर पहुँच जाएगा, क्योंकि इस जगह का हमें एक पता है, एड्रेस है, यहाँ का हमें कुछ ना कुछ लोकेट कर सकते हैं हम इस जगह को। लेकिन सपोज कीजिए यहाँ पे, यहाँ पे एक जगह हम ले लेते हैं, यहाँ पे हम एक जगह ले लेते हैं बंगाल की खाड़ी में। अब बताइए इस जगह का क्या एड्रेस है? इस जगह का एड्रेस है बंगाल की खाड़ी। थोड़ा सा और आगे चलें तो बंगाल की खाड़ी डेल्टा के दक्षिण में, बाकी हमारे पास इसका कोई एड्रेस नहीं है। अब किसी बंदे को यहाँ जाना हो, इस जगह पे जाना हो, तो इस जगह का कोई एड्रेस नहीं है। तो इस जगह का एड्रेस हमें चाहिए, रेफरेंस कुछ ना कुछ तो चाहिए। तो इस वीडियो के एंड में जब ये वीडियो ख़त्म होगी तो इस जगह का एड्रेस आपके पास ज़रूर होगा, मैं ऐसा आपको भरोसा दिलाता हूँ। देखिए अक्षांश क्या होता है, latitudes क्या होते हैं, सबसे पहले हम latitudes को जान लेते हैं। तो देखिए ये है हमारी प्यारी सी धरती, ये हमारी धरती है, और इस धरती को अगर हम बिल्कुल सेंटर से दो भागों में बांट दें, ये बीच वाला भाग जो आपको दिख रहा है ये वाला बिल्कुल बीच से, जिससे कि दो अर्धगोलों में दो बिल्कुल बराबर बराबर भाग हो जाएं इसके बीच से, तो इस बीच वाली लाइन को कहते हैं हम विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। क्या बोलते हैं? विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। किस लाइन को बोलते हैं? जो बिल्कुल बीचों बीच में आपको दिख रही है, ठीक है। इस भूमध्य रेखा के ऊपर वाले भाग को बोलते हैं हम, क्योंकि ये इसके उत्तर में है, इसको बोलते हैं हम उत्तरी गोलार्ध, और जो नीचे रह गया उसको बोलते हैं हम दक्षिणी गोलार्ध। साउथ हेमिस्फीयर, ये गलत लिखा गया है, नॉर्थ साउथ यहाँ पे सही बना हुआ है। ऊपर वाले को बोलते हैं हम नॉर्थ हेमिस्फीयर, नीचे वाले को बोलते हैं हम साउथ हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध। अब देखिए अगर हम अर्थ को बीच में सेंटर में पहुंच जाएं इस तरह से, ये मान लीजिए अर्थ को हमने साइड से काट लिया है और ये अर्थ का सेंटर है, और अर्थ के सेंटर से जो हमने सेंटर वाली लाइन बनाई थी, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन जो बनाई थी हमने, जिसे हम बोल रहे थे भूमध्य रेखा, ये वाली लाइन, अगर हम अर्थ के सेंटर से एक एंगल बनाना शुरू करें, इस लाइन को हम रेफरेंस लाइन ले लें और एक एंगल बनाना शुरू करें, एक एक डिग्री का मान लेते हैं, दो डिग्री का मान लेते हैं या पॉइंट फाइव मिनट का मान लेते हैं, तो यहाँ पे अगर हम एक एक डिग्री का एंगल बनाएं तो इस तरह से एक एक डिग्री का एंगल बनता रहेगा और ऊपर ये लंबवत कोण बनेगा और ये नाइन्टी डिग्री का एंगल बन जाएगा।
90 डिग्री है, इसके रेफरेंस से अगर हम लें, ये ऊपर नॉर्थ पोल हो, नॉर्थ पोल है तो ये 90 डिग्री का एंगल पूरा बन के आ जाएगा। और ये भूमध्य रेखा को मिला के टोटल नब्बे लाइन, नब्बे पॉइंट ऐसे बन जाएंगे जहाँ पे ये एंगल आके अर्थ की सरफेस से मिलेगा। और अगर हम इन्हीं एंगल को आपस में जोड़ दें, जो ये एंगल हमारे बन रहे हैं, देखिए यहाँ पे ये वन डिग्री, दो डिग्री पे है, इसको जूम कर लेते हैं, अभी ये सही से आ रहा है। ये जीरो डिग्री पे भूमध्य रेखा आ रही थी, अंदर से अगर हम सेंटर से एक डिग्री का एंगल बनाएं तो एक लाइन यहाँ पे आएगी, दूसरी यहाँ पे आएगी, तीसरी यहाँ पे आएगी, चौथी यहाँ पे आएगी, और ऐसे कुल मिला के नब्बे लाइन ऊपर आ जाएंगे नॉर्थ पोल तक। ये यहाँ पे नॉर्थ पोल है, यहाँ पे साउथ पोल है, नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा है। तो इन नब्बे लाइनों को अगर हम इस तरफ भी, इस तरफ भी वन डिग्री का, टू डिग्री का, थ्री डिग्री का, फोर डिग्री का एंगल बनेगा, इस तरफ भी one degree, two degree, four degree का एंगल बनेगा। अगर हम इन आपस में मिला दें इनको तो एक पैरेलल लाइन बन जाती है अर्थ के ऊपर, ये पैरेलल लाइन बन जाएंगी, समानांतर रेखाएं बन जाएंगी, ये रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होंगी। तो इन ये रेखाएं कैसी हैं, ये कहीं पे प्रैक्टिकली कहीं पे नहीं है, ये काल्पनिक रेखाएं हैं, इमेजिन, इमेजिन किया गया है, इमेजिनरी लाइंस हैं। तो ये जो काल्पनिक रेखाएँ जो बनी है धरती के ऊपर, एक एक डिग्री के एंगल पे हमने बनाई है, कोई ज़रूरी नहीं कि एक डिग्री के एंगल पे ही बनाएं, एक डिग्री को हम एक, हम अपना रेफरेंस लेके चल रहे हैं अभी। एक अनेकों अनेक लाइनें हो सक लाइनें हो सकती हैं, एक डिग्री और जीरो डिग्री के बीच में बहुत सारी लाइनें हो सकती हैं, सेकंड में चली जाएंगी, मिनट में, फिर उसके बाद सेकंड में और छोटी और छोटी, तो जो लेकिन ये सारी की सारी लाइनें होंगी एक दूसरे के लंबवत, ये पैरेलल होंगी। तो ये पैरेलल लाइंस बन रही है, इन्हें हम कहते हैं अक्षांश या latitude, अक्षांश या latitude. जो ऊपर वाले हैं वन डिग्री, ये ऊपर वाला वन डिग्री, इसे हम नॉर्थ वन डिग्री लिखेंगे, और जो नीचे वाली लाइनें होंगी नीचे भी बनेंगी इतनी लाइनें, नीचे भी तो अर्थ है साउथ हेमिस्फीयर में, तो यहाँ पे जो लाइनें बनेंगी उन्हें हम बोलेंगे वन डिग्री साउथ या टू डिग्री साउथ या थ्री डिग्री साउथ। उसे साउथ के साथ लिख के उसके आगे या पीछे दक्षिणी गोलार्ध या साउथ लिख के हम प्रेजेंट करेंगे, साउथ लिख के हम रिप्रेजेंट करेंगे। लाइनें कितनी टोटल बनेंगी, एक तो एक तो ये सेंटर वाली हो जाएगी, बीच वाली, जिसको हम भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा भी कह रहे हैं, इक्वेटर भी कह रहे हैं, जिसको हम इक्वेटर भी कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। एक तो ये हो जाएगी, उसके ऊपर 89 लाइन जाएंगी यहाँ तक, नीचे यहाँ तक 89 लाइन जाए, 89 लाइन जाएंगी, और एक ही बीच वाली, कुल मिला के हमारे पास 179 लाइन बनेंगी वन वन डिग्री के अंतर वाली। अगर हम एक एक डिग्री का अंतर लें तो 179 लाइन लाइन बनती हैं। ये कहलाती है हमारी अक्षांश या latitudes.
गोलार्ध आपको समझ ही गए, ऊपर वाला जो है ये नॉर्थ हेमिस्फेयर है, नीचे वाला साउथ हेमिस्फेयर है। इन दोनों के अगर हम एक डिग्री के रेफरेंस में चल रहे हैं तो इन दो लाइनों के बीच की जो दूरी होती है अर्थ पे, क्योंकि ये पैरेलल लाइन है और इनके बीच की दूरी पूरी अर्थ पे बराबर है, ये पूरा सर्किल में घूम रहा है, तो इनके बीच की दूरी होती है 111 किलोमीटर। याद रखिएगा 111 किलोमीटर। दो एक डिग्री के दो अक्षांशों के बीच की दूरी होती है 111 किलोमीटर। ये कोणीय पे बड़ी की मात्रा लगती है, सही कर लीजिएगा। तो व्हाट इज अक्षांश, latitude है क्या आखिर? तो पृथ्वी के केंद्र से, पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी है ये। पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी है ये। एक डिग्री की कोणीय दूरी, दो डिग्री की कोणीय दूरी, या 2.5 डिग्री की, या 2.6 डिग्री की, कितना भी कोण हो सकता है, लेकिन ये कोणीय दूरी है, द एंगुलर डिस्टेंस. अक्षांश की अगर हम latitude अक्षांश की परिभाषा दें तो अक्षांश पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी है। ये काल्पनिक रेखाएं होती हैं और समानांतर होती हैं। काल्पनिक रेखाएं होती हैं, समानांतर होती हैं, मिनट डिग्री में होती हैं, उससे छोटा करेंगे तो मिनट और उससे छोटा करेंगे तो सेकंड, ये आपको पता ही होगा, मैथमेटिक्स में पढ़ाया गया होगा। तो जो हमारे अक्षांश अभी बने एक एक डिग्री के, हम अभी यहाँ एक डिग्री वाले लेकर चल रहे हैं, एक एक डिग्री के जो हमारे अक्षांश बने हैं उसमें कुछ स्पेशल टाइप के अक्षांश हैं। कैसे टाइप हैं? स्पेशल टाइप के। देखिए हमारी अर्थ टिल्टेड है, कितने कोण पे बताइए? 23 एंड हाफ डिग्री कोण पे टिल्टेड है हमारी अर्थ। तो 23 एंड हाफ डिग्री कोण पे टिल्टेड होने के कारण कुछ स्पेशल तरह के अक्षांश बन जाते हैं। कौन कौन से वो स्पेशल अक्षांश होते हैं वो हम देखते हैं। देखिए जीरो जो सेंटर वाला है ये वाला, ये तो जीरो डिग्री वाला है, ये भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा। इसके नॉर्थ साइड में हम चलेंगे, ये ऊपर वाला नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल में साढ़े तेईस degree, twenty three and half north को हम बोलते हैं कर्क रेखा। देखिए ये twenty three and half north, इसको बोलते हैं हम कर्क रेखा। Twenty three and half north में तो twenty three and half south में भी होगा, साउथ हेमिस्फीयर में, दक्षिणी गोलार्ध में। तो दक्षिणी गोलार्ध में जो ट्वेंटी थ्री एंड हाफ है उसको बोलते हैं मकर रेखा, मकर रेखा, उसको हम बोलते हैं मकर रेखा। इसी तरह से साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ, उत्तरी गोलार्ध में जो साढ़े छियासठ डिग्री वाला अक्षांश है, साढ़े छियासठ डिग्री वाला जो latitude है उसको हम बोलते हैं आर्कटिक वृत्त, आर्कटिक वृत्त उत्तरी गोलार्ध। ऐसे ही नीचे भी आर्कटिक वृत्त दक्षिणी गोलार्ध, साढ़े छियासठ डिग्री साउथ वाले जो दक्षिणी गोलार्ध में लाइन होगी उसको हम बोलेंगे आर्कटिक वृत्त दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, ये अर्थ हमारी साढ़े तेईस डिग्री पे टिल्टेड है, twenty three and half degree पे। इस अगर हम इस एंगल की बात करें तो ये twenty three and half degree हो जाएगा, इतने एंगल पे हमारी अर्थ टिल्टेड है। इसकी वजह से क्या होता है, सूरज सूर्य जो है, पृथ्वी सूर्य का चारों तरफ चक्कर लगाती है, तो पृथ्वी के सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने से और टिल्टेड होने की वजह से सूर्य जो है ये मकर रेखा और कर्क रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में कहीं ना कहीं वर्ष भर लंबवत रहता है। इन दो लाइन के बीच में ही रहता है। अगर ये हमारी अर्थ टिल्टेड ना होती तो सूर्य हमेशा भूमध्य रेखा पे ही लंबवत रहता, लेकिन हमारी अर्थ टिल्टेड है तो टिल्टेड होने के कारण सूर्य जो है कि सूर्य की लंबवत किरणें इसके बीच में कहीं ना कहीं चेंज होती रहती हैं, वर्ष भर वर्ष भर चेंज होती रहती हैं, लेकिन वो रहती कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ही है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ही रहती हैं। अगर हम तारीख की बात करें तो भूमध्य रेखा पे लंबवत होता है 21 सितंबर और 21 मार्च को। 23 सितंबर और 21 मार्च को सूर्य किरणें भूमध्य रेखा पे लंबवत गिरती हैं, इसीलिए 23 सितंबर और 21 मार्च को दिन और रात बराबर होते हैं। 23 सितंबर, ये देखिए सूरज की किरणें 23 सितंबर और 21 मार्च को भूमध्य रेखा पे लंबवत पड़ती हैं। 21 जून ऐसा दिन होता है, 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पे लंबवत पड़ती हैं, इसलिए 21 जून को इंडिया के परिप्रेक्ष्य में देखें तो सबसे बड़ा दिन होता है। 21 जून को सूर्य की किरणें कर्क रेखा पे लंबवत पड़ती हैं। 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें मकर रेखा पे लंबवत पड़ती हैं। सूर्य की लंबवत किरणें भारत से सर्वाधिक दूरी पर चली जाती हैं, इसलिए 22 दिसंबर को दिन सबसे छोटा होता है। 22 दिसंबर को दिन सबसे छोटा होता है क्योंकि 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं मकर रेखा पर। ये जो येलो वाला हिस्सा बन गया है, ये, ये ऑरेंज कलर से जो दिख रहा है आपको, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला जो क्षेत्र बन गया है, साढ़े तेईस डिग्री साउथ से लेके साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को, इस पूरे हिस्से को बोलते हैं हम tropical जोन या उष्ण कटिबंध। आपने साइक्लोन, tropical साइक्लोन करके सुना होगा। tropical जो होता है उसको tropical इसलिए बोलते हैं कि वो इस क्षेत्र में आता है। ये जो मैं आपको आज बता रहा हूँ ये बार बार मैं अगले लेसन में डायरेक्ट ये शब्द यूज़ करूँगा, तो इनको आप अच्छे से समझ लीजिए, आने वाले लेसन में ये इस्तेमाल होंगे। इस पूरे क्षेत्र को बोलते हैं हम उष्ण कटिबंध या tropical जोन। ये जो पूरा क्षेत्र है कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, ये tropical जोन है। उसके बाद दोनों साइड में उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री के बीच का जो क्षेत्र है, यानी कर्क रेखा और आर्कटिक वृत्त, ऐसे ही मकर रेखा और आर्कटिक वृत्त के बीच का जो क्षेत्र है, जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं उपोष्ण कटिबंध या subtropical zone. Sub tropical zone. देखिए, क्योंकि यहाँ पे सूर्य की किरणें वर्ष भर लंबवत रहती हैं कहीं ना कहीं, तो यहाँ गर्मी ज़्यादा होती है इस क्षेत्र में, इसलिए इसको हमने उष्ण कटिबंध बोला है। यहाँ पे सूर्य की किरणें लंबवत नहीं पहुँच पाती हैं, इसलिए हमने इसको बोला है उपोष्ण कटिबंध या subtropical जोन। कौन सा क्षेत्र है ये? साढ़े तेईस डिग्री से लेके साढ़े छियासठ डिग्री के बीच वाला, नॉर्थ और साउथ दोनों में, इसको बोलते हैं आर्कटिक वृत्त।
और इसके आगे वाला जो रह गया साढ़े छः छियासठ डिग्री नॉर्थ से लेके ये नाइन्टी डिग्री, और ये भी साढ़े छियासठ डिग्री साउथ से लेके नाइन्टी डिग्री जो हमने ब्लू कलर से बनाया है, इसको बोलते हैं शीत कटिबंध। यहाँ पे बर्फ़ ही जमी रहती है, बहुत ज़्यादा सर्दी रहती है, क्योंकि यह सूर्य की किरणें बहुत ही कम मात्रा में पहुँच पाती हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं शीत कटिबंध। शीत कटिबंध, कटिबंध आपके समझ में आ गए, tropical, subtropical और कोल्ड शीत कटिबंध। और भारत कहाँ पे है? देखिए भारत, अगर हम उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध की बात करें तो भारत पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में, ये भारत है। मकर रेखा भारत को बीचों बीच से काट देती है। तो भारत की जलवायु कैसी होनी चाहिए बताइए? भारत की जलवायु उष्ण कटिबंधीय है कि उपोष्ण कटिबंधीय है? यहाँ से देखने में लग रहा है कि दोनों है, आधे में उष्ण कटिबंधीय है लेकिन और बाकी आधे में उपोष्ण कटिबंधीय है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये हम जलवायु वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे थार मरुस्थल है और इधर है हिमालय पर्वत। इन दोनों की उपस्थिति के कारण भारत की जलवायु पूर्ण रूप से उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु बन जाती है। उष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु, ये जलवायु वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे। लेकिन आप भारत की स्थिति देखिए, भारत पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में नहीं है, पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में है भारत, ये आपको दिख रहा है। और कर्क रेखा भारत को बीचों बीच से काट देती है। हम आगे चलते हैं। अब हम पढ़ते हैं देशांतर क्या होता है। अक्षांश हमने पढ़ लिया, अब हम देशांतर समझते हैं। देशांतर समझने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे हमने पृथ्वी पे ये पड़ी हुई लाइनें खींची थी, हॉरिजॉन्टल लाइंस खींची थी, क्षैतिज लाइनें खींची थी, उसी तरह से अगर हम ये सेंटर वाली लाइन है भूमध्य रेखा, देखिए इसको बना लेते हैं, ये भूमध्य रेखा है। इस भूमध्य रेखा पे ही पृथ्वी के केंद्र से, पृथ्वी के सेंटर से एक एक डिग्री का अंतर मानते हुए हम निशान लगा लें या कोण बना लें पृथ्वी के सेंटर से, पृथ्वी के मध्य से, और इन कोण को आपस में मिला दें। इस कोण से जाती हुई एक लाइन खींच दें जो दोनों पोल से भी जाती हो। ये देखिए ऐसी मैं लाइन खींच रहा हूँ, ठीक है। लेकिन वो लाइन ऐसी होनी चाहिए जो इस एंगल से तो जाए लेकिन दोनों पोल से होके भी गुजरे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, इन दोनों पोल से होके भी उस लाइन को जाना चाहिए। तो उस लाइन को हम बोलेंगे देशांतर या longitude. longitude लंबवत लाइनें होती है, खड़ी लाइनें होती हैं, खड़ी वाली longitude लंबवत रेखा होती है ये। एंगुलर डिस्टेंस भी, ये भी एंगुलर डिस्टेंस ही होती है, भूमध्य रेखा पर एंगुलर डिस्टेंस होती है, लेकिन ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल से होके जाती हैं। और ये पूरी लाइन देखिए यहाँ से जाएगी तो इसके पीछे भी तो अर्थ है, ग्लोब, ग्लोब अगर आपके पास है कहीं रखा है तो ग्लोब को साथ लेके पढ़िए आप, इसके पीछे से भी लाइन जाएगी और ये लाइन इसके पीछे से भी घूम के आएगी। तो ये हर एक देशांतर, हर एक longitude पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देगा। देखिए पृथ्वी को दो बराबर भागों में अगर हम बात करें latitude की यानी अक्षांश की, तो केवल एक ही ऐसा अक्षांश था भूमध्य रेखा वाला जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रहा था। लेकिन यहाँ पे हर एक longitude, हर एक देशांतर पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटेगा, यहाँ से जाएगा पीछे से घूम के फिर आएगा, क्योंकि हर एक देशांतर पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट देगा, इसलिए उसको, इन देशांतर को हम ग्रेट सर्कल या महान वृत्त भी कहते हैं।
ग्रेट सर्कल या महान वृत्त देशांतरों को ही कहते हैं। ये लंबवत लाइनें होती हैं, इनके बीच की दूरी भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक होती है। अगर हम एक एक डिग्री को रेफरेंस लेके चल रहे हैं अभी, तो एक डिग्री को मान के चलें तो एक डिग्री की दूरी भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक होती है और ध्रुवों के पास जाके घट जाती है दोनों तरफ। ध्रुवों की तरफ हम जाएँ, अगर हम चाहें हम इधर नॉर्थ में जाएँ चाहे साउथ साउथ में जाएँ, इनके बीच की दूरी लगातार कम होती चली जाती है और ध्रुवों पे जाके तो ये सारे आपस में मिल ही जाते हैं। ठीक है, अगर हम भूमध्य रेखा पे ही दोनों के बीच की दूरी मापें तो होती है लगभग 111.33 किलोमीटर। भूमध्य रेखा पर दो देशांतरों के बीच की दूरी होती है 111.33 किलोमीटर। अब देखिए, क्योंकि ये ग्लोब है, पूरा सर्कल है, तो ये एंगल कितना होगा, इस पर कितनी लाइनें एक एक डिग्री की बन जाएंगी, इस पर टोटल 360 लाइनें बन जाएंगी। कितनी लाइनें बनेंगी? 360, क्योंकि पूरा सर्कल 360 डिग्री का होता है। तो अभी हम अगर जीरो डिग्री पे ले लें, देखिए जब ये हम देशांतर और अक्षांश का निर्धारण करा जा रहा था उस टाइम एक ऑब्जर्वेटरी ऑब्जर्वेटरी है, प्रयोगशाला है ग्रीनविच लंदन में, वहाँ पे ये सब डिसाइड किया गया अक्षांश और देशांतर। तो जो जो देशांतर ग्रीनविच से होकर गया लंदन से, उसे ही हमने जीरो डिग्री मान लिया। हम जीरो डिग्री है किसी को भी मान सकते थे, लेकिन हमने उसी को जीरो डिग्री मान लिया। देखिए ये जीरो डिग्री हमने मान लिया क्योंकि ये, ये यहाँ पे एक प्रयोगशाला थी ग्रीनविच में, इसको हमने जीरो डिग्री मान लिया। और इस जीरो डिग्री लाइन को हम क्या कहते हैं, प्रधान देशांतर या Greenwich mean time, इसी से निर्धारित होता है। जो Greenwich mean time या प्रधान देशांतर, इस जीरो डिग्री वाली देशांतर को हम बोलते हैं। और इस जीरो डिग्री वाले के पीछे क्या होगा, क्योंकि ये जीरो डिग्री घूम के पीछे भी तो जाएगा, तो इस जीरो डिग्री के पीछे आ जाएगा हमारा 180 डिग्री वाला, जो कि मैं यहाँ को थ्री डी नहीं बना पा रहा हूँ इसलिए आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके पीछे से जो घूम के आएगा 180 डिग्री वाला जीरो डिग्री के पीछे, क्योंकि 360 है ना, तो जीरो के पीछे 180 आएगा, तो वो उसको हम बोलेंगे international date line. क्या बोलेंगे? International date line, international date line. और ये जो हमारा जीरो डिग्री वाला था इसको बोलेंगे हम प्रधान प्रधान देशांतर या Greenwich mean time. Greenwich mean time से हमारा समय निर्धारण होता है, international date line से हमारी तारीख निर्धारित होती है। जिसकी देखिए इसको हम यहाँ समझ लेते हैं। मान लीजिए हमने इस ग्लोब को फैला के एक पेपर पे ले लिया है, ये हमारी धरती हमने पूरे पेपर पे बना ली है, टू डी में बना ली है, ठीक है। तो ये बीच वाला जो है, जो बीच वाला आपको दिख रहा है, यह है हमारा Greenwich mean time या प्रधान देशांतर। प्रधान देशांतर ये जीरो डिग्री पे है, लंदन से होकर गुजरता है। इसके अगर हम इस तरफ चलेंगे तो 180 लाइन होंगी, इस तरफ चलेंगे तो 180 लाइन होंगी। जीरो के बाद one two three four five six seven, zero के बाद इधर one two three four five six seven, और 180 नंबर की एक ऐसी लाइन आएगी जहाँ दोनों जाके मिल जाएंगे, तो वो जस्ट जीरो के पीछे होगी, इस जीरो के जस्ट पीछे होगी 180 वाली, जहाँ पे दोनों जाके मिल जाएंगे। देखिए ये इधर भी है और ये इधर भी है, दो अलग अलग लाइनें नहीं हैं, ये इधर भी है इधर भी है, एक ही लाइन है। अगर हम इसको राउंड करके मिला दे तो ये यहाँ पे जाके मिल जाएगा। तो जीरो डिग्री से अगर हम इस तरफ चल रहे हैं तो इसको हम ईस्ट काउंट करेंगे, क्योंकि जीरो डिग्री के बाद वन डिग्री टू डिग्री इधर भी है, वन डिग्री टू डिग्री इधर भी है, तो उसके साथ कुछ और भी होना चाहिए। तो इस तरफ को अगर हम चल रहे हैं पूर्व दिशा में, भारत वाली दिशा में लंदन से, तो इसको हम बोलते हैं पूर्वी देशांतर, ई, उसके आगे ई डोमिनेट करेंगे, ई पूर्वी देशांतर। ये पिंक वाले जो क्षेत्र है ये सब पूर्वी देशांतर है, पूर्वी देशांतर है। और ये जो ब्लू वाला क्षेत्र है ये सब पश्चिमी देशांतर है, पश्चिमी देशांतर है, वेस्टर्न पश्चिमी देशांतर है। और पूर्वी देशांतर पश्चिमी देशांतर पीछे जाके 180 डिग्री पे मिल जाएंगे, 180 डिग्री पे मिल जाएंगे। देखिए उत्तरी व दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा, उत्तरी व दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भाग, भागों में बांट देती है, उसे ही कहते हैं हम देशांतर, उसे ही कहते हैं हम देशांतर। ये रेखाएं समानांतर नहीं होती हैं, पोल के पास जाने पे इनके बीच की दूरी घटती जाती है, ठीक है। टोटल कितनी लाइनें होंगी? टोटल 360 लाइनें हो जाएंगी, ठीक है। 180 वाली डिग्री जो है उसे कहते हैं हम international date line, और जीरो डिग्री वाली जो है इसको कहते हैं हम प्रधान देशांतर, प्रधान देशांतर। अब देखिए भारत कौन से गोलार्ध में चला जाएगा? यहाँ यहाँ भारत पूर्वी गोलार्ध में चला जाएगा। ये पूर्वी है, इस तरफ को जो देशांतर हैं वो पूर्वी हैं, इस तरफ को जो देशांतर है वो पश्चिमी है। तो भारत पूर्वी गोलार्ध में जाएगा और इधर से उत्तरी गोलार्ध में था, तो पूर्वी और उत्तरी मिला के भारत पूर्ण रूप से उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में आ जाएगा। भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। देखिए ये है हमारा प्यारा भारत जो कि उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। ये अगर इसको हम चार भागों में बांट दें, ये उत्तरी पूर्वी है, ये क्या है? ये दक्षिणी पूर्वी है, लिख लेते हैं। ये उत्तरी पूर्वी है, नॉर्थ ईस्ट वाला। ये कौन सा है? ये दक्षिणी पूर्वी है, साउथ ईस्ट। ये वाला कौन सा आएगा बताइए? ब्लैक कलर लेते हैं, नॉर्थ वेस्ट, उत्तरी दक्षिणी, चार हिस्सों में बांट दिया हमने भी गोलार्ध को। और ये ये कौन सा है? ये साउथ वाला है, और साउथ में भी कौन सा है? वेस्ट वाला, साउथ वेस्ट। इस तरह से चार चार हिस्से हमने बना दिए। तो भारत पूर्ण रूप से किस गोलार्ध में है? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। याद रखिएगा, भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। अब देखिए यहाँ आपको देशांतर रेखाएं अच्छे से समझ में आ रही हैं। ये पोल है और सारी रेखाएं पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही हैं। देखिए 90 डिग्री यहाँ से जा रही है, जो ये जा रही है 90 डिग्री, वो उस तरफ जाके 180 डिग्री पहुंच जाएगी। नहीं, 90 तो 270 पे जाएगा, जीरो डिग्री जाके देखिए जीरो डिग्री यहाँ से जा रही है, जिसको हम बोले हैं प्रधान मध्याह्न रेखा या Greenwich mean time, और वो पीछे जाके 180 बन जा रही है। जब इसको क्रॉस करेगी उसके बाद भी वही लाइन रहेगी, वो 180 बन गई। देखिए यहाँ पे 180 बन गई, जिसको हम बोल रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। ये पूरा का पूरा ये यहाँ जीरो से लेके 180 तक ये वाला, देखिए जीरो से लेके 180 तक वाला पूरा गोला चक्कर जो है ये हमारा पूर्वी देशांतरों में आएगा, और ये जीरो से लेके इस तरफ 180 वाला ये हमारा पश्चिमी देशांतरों में आएगा, पश्चिमी देशांतरों में आएगा, ठीक है। ये पश्चिमी देशांतरों में आएगा, पूर्वी देशांतरों में आएगा। इसके पीछे वाली जो है वो international date line है। ये देखिए अगर हम इसे ग्लोब को मैप के ऊपर देखें तो ये लंदन है यहाँ पे कहीं, इस जगह कहीं लंदन है, ये ब्लैक की जगह हम ले लेते हैं अभी आपका येलो कलर। यहाँ पे कहीं लंदन है, तो यहाँ से जो निकल के जा रही है जीरो डिग्री वाली देशांतर लेट longitude, वो है हमारी Greenwich mean time या प्रधान देशांतर। और जो 180 वाली डिग्री जारी थी जारी थी वो अमेरिका का जो अलास्का वाला क्षेत्र है उसके बगल से होके जाती है प्रशांत महासागर से। ये जो इस तरफ आपको दिख रही है, ये जो दिख रही है ये वाली, ये हमारी है international date line, I D T, international date line 180 degree वाली। ये हमारे पश्चिमी देशांतर हैं, ये हमारे पूर्वी देशांतर हैं। जीरो से 180 तक पूर्वी देशांतर, जीरो से 180 तक पश्चिमी देशांतर, 180 पे जाके दोनों मिल जाएंगे और वो बन जाएगी हमारी international date line, international date line. देखिए ये मैंने, अगर मैं आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं ऐसे ही बनाए, देखिए मैं आपको एक हंसी की बात बताता हूँ। जब मैं छोटा था तो मैं समझता था कि ये रूस है और ये कनाडा है। अगर हमें रूस से कनाडा जाना है प्लेन से, है ना, जब मैं छोटा था तब की बात बता रहा हूँ, तो प्लेन ऐसे जाएगा। लेकिन प्लेन ऐसे क्यों जाएगा? धरती तो गोल है ना, धरती ऐसे चौकोर थोड़ी है। प्लेन कैसे जाएगा? प्लेन ऐसे जाएगा। इतने पास में ही तो है रूस और यूएसए और रसिया, ठीक है। तो ये जस्ट जोक अपार्ट, अगर हम मैप को इस तरह से बना दें तो ये हमारी बन जाती है, जो 180 वाली डिग्री लाइन है वो यहाँ से गुजर रही है, रसिया का ये वाला क्षेत्र और यूएसए, यूएसए का अलास्का वाला क्षेत्र जो कि रसिया से ही लीज पे लिया था, अब पूर्ण रूप से यूएसए का पार्ट है। तो इस तरह से हमारी गुजर रही है ये कुछ आड़ी तिरछी हो गई लाइन, सीधी नहीं है, बता रहा हूँ क्यों सीधी नहीं है। international date line, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर। अभी इस, इस लाइन से होता क्या, डिसाइड क्या होता है? इस लाइन से डिसाइड होता है तारीख, तारीख कब बदलेगी। देखिए सूरज इधर से निकल रहा है, इधर से निकल रहा है, इधर से निकल रहा है, 180 डिग्री 360 डिग्री घूमने के बाद दिन बदल जाएगा। तो दिन कहाँ से बदलेगा? ऐसी कोई जगह होनी चाहिए जहाँ से दिन बदलेगा। तो जब इस लाइन को हम क्रॉस करते हैं इधर से इधर को या इधर से इधर को, तो तारीख बदल जाती है, तारीख बदल जाती है। यानी कि ये लाइन ही, international date line ही डिसाइड कर रही है तारीख। अब देखिए अगर ये लाइन को हम सीधी सीधी खींच देते, यहाँ पे कुछ आइलैंड्स हैं और ये लाइन उस आइलैंड के बीच से निकल जाएगी, तो उस एक देश में ही दो तारीखें हो जाएंगी, उस एक निश्चित भूमि पे दो तारीख बन जाएंगी। किसी एक निश्चित भूमि पे दो तारीख ना बने, इसलिए इस लाइन को हमने खींचा है टेढ़ा टेढ़ा। इस लाइन को हमने बनाया है कुछ ऐसे, यहाँ पे भी तिरछी है, कुछ ऐसे, कुछ यहाँ पे ऐसे करके हवाई वाला क्षेत्र यहाँ आ जाता है। किसी भी द्वीप के या लैंड के ऊपर से इस लाइन को नहीं खींचा गया है, ताकि किसी एक निश्चित भूमि पर दो दिन ना हो जाएं, दो तारीख ना हो जाए, जिससे कि हमें कार्य वगैरह करने में, ऑफिस वर्क करने में दिक्कत हो सकती है। इसलिए तिरछा बनाया गया है ताकि किसी भी निश्चित भूमि से बीच से ना गुजर जाए। और जब भी हम इस अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पश्चिम से पूर्व की ओर या पूर्व से पश्चिम की ओर क्रॉस करेंगे, कोई शिप या प्लेन, तो हम उसमें तारीख चेंज कर देंगे, क्योंकि ये हमारी तारीख को डिसाइड करने वाली रेखा है। अब हम देख लेते हैं, देखिए हमारी अर्थ जो है ये हमारी प्यारी भूमि है और ये हमारे सूर्य देवता हैं।
ठीक है। अब जो सन है, हमारी जो धरती है वो किस तरफ से किस तरफ घूमती है बताइए? हमारी धरती घूमती है west to east, west to east. इसीलिए जो सन है वो ईस्ट टू वेस्ट आता हुआ हमें प्रतीत होता है, ईस्ट टू वेस्ट आता हुआ प्रतीत होता है, क्योंकि सन नहीं घूम रहा है, धरती घूम रही है। धरती पे भी लैटि latitude जो है हमारे, latitude और longitude, बेसिकली longitude ही घूम रहे हैं। तो longitude जब हमारे धरती पे घूम रहे हैं और सूरज हमें आगे बढ़ता दिखाई दे रहा है ये रेफरेंस, तो कितने longitude है हमारे? हमारे टोटल देशांतर हैं 360, 360 डिग्री longitude. और एक चक्कर लगाने में पृथ्वी को लगता है 24 घंटा, एक चक्कर लगाने में लगता है 24 घंटा। इसका मतलब ये हुआ कि 360 डिग्री देशांतर घूमने में पृथ्वी को लग जाते हैं 24 घंटे। तो एक डिग्री में कितने लगेगा? देखिए 24 घंटे को 360 से डिवाइड कर दीजिए। अब घंटे को नहीं, इसको बना लेते हैं मिनट, 24 को 60 से गुणा करके 360 से डिवाइड कर दीजिए तो आपका आता है 4। यानी कि एक डिग्री longitude, एक डिग्री देशांतर जो है वो 4 मिनट के बराबर होता है। या हम ये भी कह सकते हैं 15 से गुणा करके कि 15 डिग्री देशांतर, 15 डिग्री longitude जो होता है वो 60 मिनट या एक घंटे के बराबर होता है। याद रखिएगा, आगे रेफरेंस में हमारे काम आएगा, बहुत सारे कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन भी आ सकते हैं। एक क्वेश्चन भी हम आगे जाके सोल्व करने वाले हैं। एक degree longitude is equals to चार मिनट। पृथ्वी को एक डिग्री longitude घूमने में चार मिनट का समय लगता है। या ऐसे भी कह सकते हैं कि दो longitude के बीच में चार मिनट का अंतर होता है। अब देखिए, अब ये हमने जो लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स पढ़े हैं, आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। अब उनको हम देखते हैं भारत का भौगोलिक विस्तार क्या है। भारत का भौगोलिक विस्तार क्या है? देखिए, भारत का जो सबसे दक्षिण वाला बिंदु है, जो दक्षिणतम पॉइंट है, ये देखिए दक्षिण वाला जो बिंदु है वो है ये। अगर हम मुख्य भूमि की बात करें, अगर हम मुख्य भूमि की बात करें तो दक्षिणतम वाला बिंदु हमारा मिलेगा कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु में है। ये तमिलनाडु में है कन्याकुमारी, यह तमिलनाडु है, ये तमिलनाडु वाला क्षेत्र है। तो तमिलनाडु में जो कन्याकुमारी है उसका अक्षांशीय, जो वहाँ से अक्षांश वाली रेखा गुजरती है, जो वहाँ से latitude गुजरता है, ये लाइन जाएगी यहाँ से, यहाँ से ये लाइन जाएगी। इस लाइन का जो longitude है, जो अक्षांश है, वो है आठ डिग्री चार मिनट। याद रखिएगा, आठ डिग्री चार मिनट, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी। एन लिखना जरूरी है या उत्तरी लिखना जरूरी है, क्योंकि अगर आप एन नहीं लिखेंगे तो आठ डिग्री चार मिनट दक्षिणी गोलार्ध में भी होगा, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी गोलार्ध में भी होगा। एन लिखने का मतलब है कि ये आठ डिग्री चार मिनट जिसकी हम बात कर रहे हैं वो उत्तरी गोलार्ध वाला है। तो अक्षांशीय विस्तार के हिसाब से भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिण वाला बिंदु है आठ डिग्री चार मिनट, जो कि कन्याकुमारी तमिलनाडु से होके जाता है। और अगर हम मुख्य भूमि को छोड़ के पूरे ही भारत के दक्षिणतम बिंदु की बात करें, पूरे भारत के दक्षिणतम बिंदु की बात करें, तो वो हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो सबसे दक्षिण वाला आइलैंड है उसका नाम है ग्रेट निकोबार। क्या नाम है? ग्रेट निकोबार, परीक्षा में पूछा गया है। उसी पे जो हमारी अक्षांशीय रेखा latitude लाइन जाती है वो है उत्तरी छः डिग्री पैंतालीस मिनट, छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश हमारे भारत के इंदिरा पॉइंट के इंदिरा पॉइंट से होकर गुजरता है। उस उसे हम कहते हैं सबसे दक्षिणतम, भारत के सबसे दक्षिणतम बिंदु को हम कहते हैं इंदिरा पॉइंट, जिसका अक्षांशीय जहाँ जो अक्षांश उससे होकर जा रहा है वह है छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी। ये आपको याद रखना है, इसमें कुछ ट्रिक नहीं है। छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिण पॉइंट है। भारत की मुख्य भूमि की अगर बात करें, भारत की मुख्य भूमि की अगर बात करें तो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम पॉइंट है, जो कि कन्याकुमारी से होके जाता है, जो कि कन्याकुमारी से होके जाता है। उत्तरी की बात कर लिए, हम दक्षिण की बात करते हैं। अगर हम भारत के सबसे दक्षिणतम वाले बिंदु की बात करें, सबसे दक्ष सॉरी उत्तरी वाले बिंदु की बात करें तो उत्तरी सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश, सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश लद्दाख से होके जाता है। जम्मू कश्मीर का जो लद्दाख वाला क्षेत्र है, अब तो लद्दाख अलग ही यूनियन टेरिटरी बन गया है, तो वहाँ से होके जाता है सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा, जिस जगह को हम कहते हैं इंदिरा कोल। क्या है उस जगह का नाम? इंदिरा कोल, इंदिरा कोल, जो भारत का सबसे उत्तरी उत्तरी क्षेत्र है, उत्तरी अक्षांश है। तो अगर हम भारत के अक्षांशीय विस्तार की बात करें, अक्षांशीय विस्तार की बात करें, केवल अभी हम अक्षांशीय विस्तार की बात कर रहे हैं, तो भारत के सबसे उत्तरी पॉइंट जो है इंदिरा कोल, वह है सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी। भारत का जो सबसे दक्षिण वाला क्षेत्र है, मुख्य भूमि की बात करें तो वह है आठ डिग्री चार मिनट, आठ डिग्री चार मिनट, ये डिग्री है, ये डिग्री है, ये यहाँ पे, यहाँ पे डिग्री है, ठीक है। आठ डिग्री चार मिनट सबसे दक्षिण वाला बिंदु है कन्याकुमारी, आठ डिग्री चार मिनट अक्षांश रेखा वहाँ से गुजरती है। सबसे उत्तर वाला बिंदु है इंदिरा कोल, सैंतीस डिग्री छः मिनट वाली लाइन वहाँ से गुजरती है। दोनों को अगर हम घटा दें तो आंसर आता है ट्वेंटी नाइन डिग्री दो मिनट, लगभग तीस डिग्री भारत का अक्षांशीय विस्तार है। मतलब भारत लगभग तीस अक्षांशीय रेखाओं में फैला हुआ है उत्तर से दक्षिण। एग्जैक्ट है ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू। ये हमने देख लिया भारत का अक्षांशीय विस्तार। अब हम देखते हैं भारत का देशांतरीय विस्तार क्या है। तो देखिए, अगर हम भारत, क्योंकि उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में भारत स्थित था हमने पहले बताया, तो जो भी देशांतर होंगे वो ई वाले ही होंगे, पूर्वी देशांतर होंगे। तो अगर हम भारत के सबसे पश्चिम वाले बिंदु की बात करें, भारत का जो सबसे पश्चिम वाला बिंदु है वो है गुजरात के अंदर, गुजरात के अंदर गौर मोता या सकरी की भी, सकरी क्योंकि भारत और पाकिस्तान की यहाँ जो सीमा रेखा है उसे सकरी बोलते हैं, या नारायण सरोवर भी इस जगह का ही नाम है। तीनों नाम याद रखिएगा, गौर मोता, सकरी के नारायण सरोवर गुजरात में क्षेत्र है। यहाँ से जो देशांतर लाइन गुजरती है वो है अड़सठ डिग्री साठ मिनट पूर्वी, East sixty eight degree seven minute, अड़सठ डिग्री साठ मिनट पूर्वी भारत का सबसे पश्चिम वाला बिंदु है गौरमोता नारायण सरोवर गुजरात। इसी तरह से अगर हम भारत के सबसे पूर्वी वाले बिंदु की बात करें, पूर्वी वाले बिंदु की बात करें तो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो हो जाएगा वो है किबुथू आंध्र प्रदेश में। यहाँ से जो देशांतर गुजरेगा वो भी ईस्ट होगा क्योंकि भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है। तो यहाँ से जो देशांतर गुजरेगा वो होगा 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट, सत्तानवे डिग्री 25 मिनट ईस्ट किबुथू आंध्र प्रदेश से गुजरता है, किबुथू आंध्र प्रदेश से गुजरता है। तो भारत का अगर हम देखें देशांतरीय विस्तार की बात करें अगर हम, तो देखिए भारत का देशांतरीय विस्तार आपको दिख रहा है अड़सठ डिग्री साठ मिनट सात मिनट ईस्ट से लेके सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट तक, गौरमोता से लेके किबुथू तक, गुजरात से लेके आंध्र प्रदेश तक। और अगर हम इसके विस्तार की बात करें कितनी दूरी है, तो देखिए हम इधर देख लेते हैं भारत का देशांतरीय विस्तार। भारत का देशांतरीय विस्तार हमसे कह रहा है ये किबुथू सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट से लेके अड़सठ डिग्री साठ minute seven sixty eight degree seven minute east पूर्वी गौरमोता गुजरात तक फैला हुआ है। दोनों को अगर हम माइनस कर दें तो आंसर आता है ट्वेंटी नाइन डिग्री अट्ठारह मिनट। यानी भारत का देशांतरीय विस्तार, देशांतरीय विस्तार longitude वाला जो विस्तार है वो आएगा हमारा उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट। ये भी लगभग तीस के बराबर है, यानी कि भारत का देशांतरीय विस्तार भी तीस के बराबर है लगभग लगभग में हम बात कर रहे हैं। अक्षांशीय विस्तार भी तीस डिग्री था, देशांतरीय विस्तार भी तीस डिग्री है, यानी कि भारत एक समचतुष्कोणीय देश है। भारत एक समचतुष्कोणीय देश है क्योंकि इसका अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार लगभग बराबर है। अब देखिए समय का अंतर कितना हो जाएगा, यह है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट किबुथू, और यह है अड़सठ डिग्री सात मिनट, अड़सठ डिग्री सात मिनट गौरमोता नारायण सरोवर गुजरात। अब इन दोनों में अंतर देखिए आप, दोनों में कितना अंतर है, दोनों में तीस डिग्री का अंतर है, और एक डिग्री चलने में कितना टाइम लगता है, चार मिनट मैंने आपको पीछे बता दिया। तो टोटल टाइम कितना लगेगा सूरज को भारत के पूर्व से पश्चिम आने में, तीस को चार से गुणा कर दीजिए, आंसर आएगा एक सौ बीस मिनट यानी दो घंटा। यानी भारत के सबसे पूर्वी पूर्वी वाला जो क्षेत्र है किबुथू से लेके गौरमाता आंध्र प्रदेश से लेके गुजरात के बीच दो घंटे समय का अंतर पाया जाता है, दो घंटे समय का अंतर पाया जाता है। ठीक है, अगर हम भारत की लंबाई चौड़ाई की बात करें, लंबाई चौड़ाई की बात कर लेते हैं, मैंने आपको बताया चाहे दो देशांतर हों या दो अक्षांश हों, भूमध्य रेखा पर उनके बीच की दूरी होती है 111 किलोमीटर। कितनी होती है? 111 किलोमीटर। ठीक है, तो अगर हम, क्योंकि भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय दोनों ही विस्तार 30 डिग्री है लगभग, तो 30 डिग्री को अगर हम 111 से गुणा कर दें तो आता है 3330 किलोमीटर, लगभग 3330 किलोमीटर की लंबाई चौड़ाई होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि देशांतर, पहले हम पहले हम ये देख लेते हैं, उत्तर से दक्षिण तक होनी चाहिए तीन हज़ार तीन सौ तीस, लेकिन ये एग्जैक्टली तीस डिग्री है नहीं, एग्जैक्टली ये तीस डिग्री है नहीं, एग्जैक्टली कितना है देखिए, एग्जैक्टली है ये उनतीस डिग्री दो मिनट, उनतीस डिग्री दो मिनट, यानी तीन हज़ार तीन सौ तीस किलोमीटर से कुछ कम दूरी आएगी। वो दूरी कितने किलोमीटर है? वो है उत्तर से दक्षिण की ओर बत्तीस सौ चौदह kilometre, three two one four, three thousand two hundred fourteen kilometre. और मैंने आपको ये भी बताया था कि जब भूमध्य रेखा से हम पोल की तरफ को चलते हैं तो देशांतरों के बीच की दूरी घटती चली जाती है, और भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है तो यहाँ पे देशांतरों के बीच की दूरी एग्जैक्ट एक सौ ग्यारह किलोमीटर नहीं होगी, कम होगी। इसलिए भारत का पूर्व से पश्चिम के बीच की दूरी जो है वो है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, तीन हज़ार तीन सौ किलोमीटर से कम है, क्योंकि यहाँ दूरी कम हो जाएगी। तो भारत की उत्तर बिंदु से, उत्तर वाले बिंदु से दक्षिण वाले बिंदु की जो दूरी है वो है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। लगभग कैसे आई वो मैंने आपको कैलकुलेशन करके बता दिया। पूर्व से पश्चिम है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर और दोनों का डिफरेंस है दो सौ इक्यासी किलोमीटर। और मज़े की बात है, ये क्वेश्चन एक बार एग्जाम में पूछा गया था, भारत की उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम के बीच की दूरी का अंतर कितना है? आंसर है दो सौ इक्यासी किलोमीटर। इस तरह का क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान से देखिए। अब देखिए, जो मैंने आपको नॉर्थ और ईस्ट बार बार आपको N E N E N E बता रहा हूँ। देखिए, अगर हमने कहीं पे एन ई लिख दिया है, ये देखिए यहाँ पे कोई जगह है, ये ये किसी जगह का एड्रेस है। नॉर्थ सत्ताईस डिग्री इकतालीस मिनट तेरह सेकेंड, ईस्ट ईस्ट सड़सठ डिग्री दो मिनट बारह सेकेंड। ये जगह बताइए कहाँ होगी? अगर आपको खाली ये जगह दे दी जाए, इतना ही लिखा है, तो आपको क्या पता चलेगा? देखिए एन ई लिखा है, एन नॉर्थ, एन मतलब उत्तरी गोलार्ध में जगह है पहली बात। ई ई मतलब ये पूर्वी गोलार्ध में चली गई, यानी कि ये जो जगह है, ये जिस जगह के भी जगह का भी ये हमारे कोऑर्डिनेट्स हैं, इनको बेसिकली हम कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं। ये कोऑर्डिनेट्स जहाँ के भी हैं वो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है, क्योंकि ये उत्तरी और पूर्वी यहाँ लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए भारत का जो विस्तार हमने देखा उत्तरी गोलार्ध में, वो सैंतीस से लेके आठ तक था, या आठ से लेके सैंतीस के बीच था लगभग। तो ये जगह आठ और सैंतीस के बीच में आ रही है, मतलब ये वाली लाइन भारत से होकर गुजरेगी, ठीक है। और ये ईस्ट वाला जो भारत का विस्तार था पूर्वी गोलार्ध में, वो अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेके कहाँ तक था, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक। अड़सठ और सात के बीच में सड़सठ आता है, तो ये रेखा भी भारत से होकर गुजरेगी। तो इस इस कोऑर्डिनेट को देख के आप समझ सकते हैं कि भारत के कोऑर्डिनेट हैं, भारत में किसी स्थान के कोऑर्डिनेट है, मतलब भारत में किसी स्थान का ये एड्रेस है। आपने गूगल मैप खोला होगा, वहाँ पे हर जगह कोऑर्डिनेट आते हैं। ये यहाँ कहीं उत्तर प्रदेश में किसी स्थान के ये कोऑर्डिनेट आएंगे। बेसिकली मेरा आपको बताने का मतलब इस एन और ई से था, ये कितना इंपॉर्टेंस रखते हैं।
देखिए, अगर हम भारत के फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं, भारत के दूरस्थ बिंदु पूछ लेता है तो भारत का दक्षिण में सबसे दूरस्थ बिंदु था मुख्य भूमि का कन्याकुमारी, जो तमिलनाडु में है, जिसकी अक्षांशीय रेखा जो वहाँ से गुजरती है वो है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी। अगर हम भारत के पूर्ण भारत के दक्षिणतम पॉइंट की बात करें या भारत के दक्षिणतम पॉइंट की बात करें तो वो इंदिरा पॉइंट है जो कि ग्रेट निकोबार में, और वहाँ से जो अक्षांश गुजरता है वो है छः डिग्री पैंतालीस मिनट वाला अक्षांश। अगर हम भारत के उत्तरतम वाले नॉर्थ वाले बिंदु की बात करें तो वो है इंदिरा कोल, जो कि लेह लद्दाख सियाचिन के पास है, और वहाँ से जो अक्षांश की लाइन गुजरती है वह है छत्तीस डिग्री छः मिनट, छत्तीस डिग्री छः मिनट। और इसी तरह से अगर हम भारत के देशांतरीय विस्तार की बात करें तो जो जगह गुजरात में थी, सबसे भारत का पश्चिमी स्थान गुजरात में गुहार मोती या गुहार मोत, गोहर मोता, ये गुहार मोती लिखा है, पीछे गोहर मोता लिखा था। देखिए गोहर मोता और गुहार मोती एक ही जगह है, जब इंग्लिश में लिखा जाता है उसका प्रोनाउंसिएशन हिंदी में अलग अलग हो सकता है। तो जो भारत का सबसे पश्चिम वाला बिंदु है वो है गुहार मोता गुजरात में। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, भारत का सबसे पश्चिम और पूर्वी बिंदु कौन कौन से स्टेट में आएगा। गुजरात में है अड़सठ डिग्री सात मिनट सा, सात मिनट पूर्वी देशांतर पे है, और सबसे पूर्वी वाला जो भारत का हिस्सा है वह आंध्र प्रदेश में है, किबिथू अरुणाचल प्रदेश में, सॉरी अरुणाचल प्रदेश में किबिथू है जो सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा वहाँ से होके गुजरती है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम भारत के क्षेत्रफल की बात करें तो भारत का क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, या लगभग किताबों में लिखा रहता है बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर, बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत दुनिया का सातवां स्थान है और कुल लैंड, जितनी लैंड अवेलेबल है उसका two point four three percent हमारे पास है। जितनी भी भूमि है उस भूमि का two point four three percent हमारे पास है। सातवां सबसे बड़ा देश है और इतनी ही जगह में देखिए two point four three land का है, लेकिन अगर जनसंख्या के हिसाब से बात करें तो जनसंख्या में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है और टोटल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या हमारे पास है। भूमि है केवल two point four three percent, जनसंख्या सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। इसका मतलब भारत में जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है, भारत में जनसंख्या घनत्व बहुत ज़्यादा है। सातवें नंबर पे आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। बाकी कौन कौन है सात इससे पहले? रूस, कनाडा, चाइना। सबसे बड़ा देश है रूस क्षेत्रफल की दृष्टि से, उसके बाद कनाडा, उसके बाद चाइना, उसके बाद अमेरिका, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और भारत। ऑस्ट्रेलिया टा के नीचे दो लगा लीजिएगा, मेरी हिंदी थोड़ी सी कमज़ोर है, लिखने में कभी कभी मात्राओं की मिस्टेक हो जाती है। रूस, कनाडा, चाइना, यूएसए या अमेरिका, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और भारत, सीक्वेंस याद रखिएगा, पूछ लेता है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो भारत दूसरा सबसे बड़ा देश है, उससे बड़ा है चीन। तो बड़े देश पांच कौन से हैं? चीन, Bharat, USA, Indonesia, Brazil. Indonesia हमारा एशिया का ही देश है।
और सबसे ज़्यादा मुस्लिम जनसंख्या वाला देश है इंडोनेशिया। चीन, भारत, यूएसए, इंडोनेशिया और ब्राज़ील जनसंख्या के की दृष्टि से बड़े देश, और ब्राज़ील दोनों में ही पाँचवें नंबर पे आ रहा है, चाहे हमारा क्षेत्रफल हो चाहे जनसंख्या हो। ये आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद हम देखते हैं कर्क रेखा और भारत, जो हमने आपको शुरू में ही पढ़ा दिया था कि कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री वाली भारत को लगभग दो भागों में बांट देती है। देखिए यहाँ पे है कर्क रेखा, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और बड़े ही टिपिकल टाइप क्वेश्चन आते हैं। यह है कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश लाइन है ये, twenty three and half north longitude, नहीं twenty three and half north latitude, ठीक है। ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ये क्वेश्चन कोई नहीं पूछेगा। क्वेश्चन क्या पूछेगा मैं आपको क्वेश्चन भी दिखाऊंगा। भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरती है। अगर आपने मैप देखा है तो आपको कोई ट्रिक नहीं चाहिए, कोई रट्टा नहीं चाहिए। आप देखिए गुजरात के कच्छ वाले क्षेत्र से कोई लाइन, कोई क्षेत्र से कोई लाइन अगर एंटर होगी और सीधी जाएगी तो कहाँ से जाएगी, सिंपल सा है। कच्छ के गुजरात क्षेत्र से एंटर हुई, राजस्थान का छोटा सा हिस्सा आएगा, मध्य प्रदेश पूरा आएगा, और मध्य प्रदेश के सामने क्या है, छत्तीसगढ़, झारखंड, और छत्तीसगढ़ झारखंड अगर आ गए तो ऑब्वियसली पश्चिमी बंगाल को तो आना ही है, और अगर वो पश्चिमी बंगाल से जा रही है तो आगे त्रिपुरा और मिजोरम आ ही जाएंगे। तो आठ राज्य हमारे यहाँ पे हो गए हैं। देखिए गुजरात, राजस्थान, राजस्थान याद रखिए, कन्फ्यूजन आपको सिर्फ होगा तो राजस्थान में होगा। राजस्थान का बहुत छोटा सा हिस्सा आता है, जो हमारा मारवाड़, मारवाड़ वाला क्षेत्र है, मारवाड़ प्लेटू, उसका छोटा सा हिस्सा आता है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इस तरह से भारत के आठ राज्यों से होके कर्क रेखा गुजरती है। राज्य भी आजकल नहीं पूछता है, आजकल पूछता है राजधानी, कौन सी राजधानी दूर है, कौन सी राजधानी पास है। देखिए मैंने इसके लिए आपको एक मैप बनाया हुआ है, कहाँ पे गया वो, ये बनाया हुआ, देखिए साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश कर्क रेखा गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर गुजरती है। आठ राज्यों से होकर गुजरती है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर कर्क रेखा के दक्षिण में है। देखिए जो नीचे लिखा है वो दक्षिण में है, जो ऊपर लिखा है राजधानी वो उत्तर में है। राजधानियाँ पूछता है एग्जाम में, ध्यान से देखिएगा। गुजरात की राजधानी गांधीनगर कर्क रेखा के दक्षिण में है। राजस्थान की राजधानी जयपुर कर्क रेखा के उत्तर में है और सबसे दूरस्थ राजधानी है। अगर हम इन, इन राज्यों से ही, इन राज्यों की राजधानियों की बात करें, इन आठ राज्यों की राजधानियों की बात करें, तो इन आठों राज्यों में सबसे दूरस्थ राजधानी जयपुर है। जयपुर है, ठीक है, दूरस्थ है जयपुर, कर्क रेखा के उत्तर में। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल कर्क रेखा के दक्षिण में है।
छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर भी कर्क रेखा के दक्षिण में है। झारखंड की राजधानी रांची लगभग कर्क रेखा पे ही है, है दक्षिण में लेकिन कर्क रेखा पे है। तो सबसे निकटतम राजधानी इन राज्यों से होके गुजर रहा है, सबसे निकटतम राजधानी रांची है। सबसे दूरस्थ राजधानी जयपुर है, सबसे निकटतम राजधानी रांची है। हम इन आठ राज्यों की ही बात कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता भी दक्षिण में है। अगरतला की राजधानी, सॉरी त्रिपुरा की राजधानी अगरतला उत्तर में है। मिजोरम की राजधानी आइजोल भी उत्तर में है। तो हमने देखा कि तीन राजधानियां कर्क रेखा के उत्तर में आ रही हैं, जयपुर, अगरतला और आइजोल, और पांच राजधानियां कर्क रेखा के दक्षिण में आ रही हैं, गांधीनगर, भोपाल, रायपुर, रांची, कलकत्ता। सबसे दूरस्थ राजधानी जयपुर है, सबसे निकटतम वाली राजधानी जो है हमारी वो रांची है, रांची है। सर्वाधिक लंबाई कर्क रेखा की मध्य प्रदेश में है और सबसे कम लंबाई कर्क रेखा की यहाँ राजस्थान में है। सर्वाधिक लंबाई मध्य प्रदेश में है, सबसे कम राजधानी सॉरी लंबाई राजस्थान में है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अब देखिए इस मैप को बहुत ध्यान से देख लीजिए, ये बहुत मेहनत कर लगी है मेरी इसको बनाने में। आपको कर्क रेखा का रेफरेंस देके पूछेगा कि कर्क रेखा से निकटतम शहर बताइए, दूरस्थ शहर बताइए, या फिर हमारी जो हम आगे पढ़ने वाले इंडर इन, भारत की मानक समय रेखा, इससे दूरस्थ या निकटतम पूछ सकता है। तो ये जो मैंने सारे शहर बनाए हैं ये अक्षांशीय विस्तार के हिसाब से बनाए हैं। इन इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके इसको ध्यान से सारे शहर देख लीजिएगा कि कर्क रेखा से कौन सा कितनी दूर है। अगर हम तीन चार शहरों का रेफरेंस की बात करें तो कौन ज़रा दूर है, कम कौन कौन कम दूर है। जैसे मान लीजिए आपसे पूछ लेगा, देगा सूरत, देखिए ऐसे क्वेश्चन देगा, सूरत, इंदौर, उज्जैन, भोपाल, कर्क रेखा के सर्वाधिक पास में स्थित कौन सा शहर है? आपका आंसर आएगा भोपाल। उज्जैन, इंदौर और सूरत दूर हैं। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा, देखिए इस तरह से भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। भारतीय की मानक रेखा जो है, भारत की समय मानक रेखा जो हम अब आगे पढ़ने वाले हैं, मानक समय रेखा से कौन सा शहर सर्वाधिक पास है, शहर दे देगा आपको। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। रीवा, सागर, भोपाल, उज्जैन, चार शहर आपको दे देगा। देखिए अगर आपको पता है वो शहर की पर्टिकुलर लोकेशन क्या है तो आप बता देंगे कि रीवा भारत मानक समय रेखा के सबसे पास में है। ठीक है, तो ये जो मैप है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और ये सारे रेफरेंस वाले सिटी आप एक बार ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उतनी ही दूरी पे मैंने सारे जगह बनाई हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो नीचे मैंने बनाया है ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, ये क्वेश्चन हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। अब हम पढ़ लेते हैं भारत की मानक समय रेखा। भारत की मानक समय रेखा, देखिए ये है भारत की मानक समय रेखा।
जो है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर है भारत की मानक समय रेखा। देखिए यहाँ पे सूरज है तो यहाँ तक पहुँचने में उसको दो घंटे लग रहे हैं, यानी कि यहाँ पे सूरज निकल आया है और यहाँ पे दो घंटे बाद सूरज निकलेगा गुजरात में, जबकि आंध्र प्रदेश में सूरज निकल आया है। तो इस पूरे समय को एक निर्धारित करने के लिए पूरे देश का समय एक ही बना रहे, अलग-अलग राज्य का समय अलग ना हो जाए, हमने एक ऐसी लाइन बना ली है जिसके अकॉर्डिंग हम समय का निर्धारण करेंगे जो भारत के लगभग बीच से जाएगी। क्यों जाएगी वो हम अभी डिस्कस करेंगे। अभी आप देखिए कि भारत की जो मानक समय रेखा है वो पाँच राज्यों से गुजरती है, पाँच राज्यों से गुजरती है भारत की मानक समय रेखा। कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, ये उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। झारखंड से नहीं जाती, एग्जाम में आप ये गलती कर देंगे, झारखंड से नहीं जाती, आंध्र प्रदेश से जाती है, यही गलती होगी, बाकी आपको पता ही है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है भारत की मानक समय रेखा। अगर हम शहर की बात करें, कभी-कभी शहर भी एग्जाम में दे देता है, तो उत्तर प्रदेश का जो इलाहाबाद शहर है, जो कि अब प्रयागराज हो गया, वहाँ से गुजरती है। प्रयागराज में भी नैनी से गुजरती है और मिर्ज़ापुर वाला जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से भी गुजरती है। इनमें से कुछ भी दे दिया जाए, कुछ भी आ सकता है ऑप्शन में, प्रयागराज, इलाहाबाद, नैनी, मिर्ज़ापुर, तो यहाँ से गुजरती है भारत की मानक समय रेखा, पाँच राज्यों से गुजरती है। देखिए भारत की मानक समय रेखा क्या है? भारत की मानक समय रेखा है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर। ठीक है, ये है हमारा प्यारा धरती, हमारी प्यारी धरती। ये पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है तो सूर्य हमारा पूर्व से पश्चिम की ओर निकलता है। और अंतर्राष्ट्रीय नियम ये कहता है कि किसी भी देश की जो मानक समय रेखा होगी वो साढ़े सात डिग्री के गुणक में ही होगी। किसके गुणक में होगी भाई? साढ़े सात डिग्री के गुणक में होगी। क्यों होगी? देखिए अंतर्राष्ट्रीय नियम, इंटरनेशनल नियम ये कहता है कि किन्हीं दो देशों में जो समय का अंतर है वो तीस तीस मिनट के अंतर में रहे। ऐसा ना हो कि कहीं एक मिनट का अंतर है, कहीं सात मिनट का अंतर है, कहीं दो मिनट का अंतर है, उससे दिक्कतें होती हैं। दिक्कतें कम हो इसलिए हमने उन, हमने क्या अंतर्राष्ट्रीय नियम में बना दिया गया है कि जिस देश की भी अंतर्राष्ट्रीय समय, जिस देश की भी जो मानक समय रेखा होगी वो साढ़े सात के गुणक में ही होगी, ताकि साढ़े सात को अगर हम चार से गुणा कर दें तो तीस मिनट निकल के आता है, क्योंकि एक डिग्री देशांतर इज इक्वल्स टू चार मिनट, ताकि समय में तीस मिनट का अंतर बना रहे, जैसे भारत और पाकिस्तान के समय में तीस मिनट का अंतर है। तो देखिए भारत का जो सबसे पूर्वी वाला, पूर्वी वाला क्षेत्र था वो था किबिथू में, अरुणाचल प्रदेश में, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट। ये मिनट है, सेकंड नहीं है, टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, सॉरी रेटिंग लिखने में गलती हो जाती है, टाइप थोड़ी क्या लिखा है हाथ से। तो भारत का सबसे पूर्व वाला क्षेत्र है किबिथू, वो है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट। सबसे जो पश्चिमी वाला क्षेत्र है वो है अड़सठ डिग्री साठ मिनट। और अगर हम इनके बीच की जगह ले लें कोई, इनके बीच में कोई एक स्थान देखें जो बीचों बीच लगभग आता हो, तो बयासी के आसपास बीच की जगह आएगी। इक्यासी, बयासी, तिरासी के आसपास कहीं इनका बीच निकल के आएगा, कैलकुलेशन कर लीजिएगा। और हमें ऐसा भी चाहिए जो कि साढ़े सात डिग्री का गुणक हो, साढ़े सात डिग्री का गुणक भी हो और भारत के सेंटर में भी हो, तो ऐसी जगह हमारी आती है बयासी डिग्री तीस मिनट। बयासी डिग्री तीस मिनट साढ़े सात का पूर्ण पूर्ण मल्टीप्लाई हो जाता है, इसलिए हमने बयासी डिग्री तीस मिनट को अपना मान लिया है भारत की मानक समय रेखा। भारत की मानक समय रेखा बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर। वेरी गुड। अब देखिए GMT क्या थी, जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय मानक समय रेखा थी, Greenwich mean time, वो थी हमारी जीरो डिग्री पे, जीरो डिग्री देशांतर। हमारी कितनी है? हमारी है बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर। कितनी, कितना, कितना अंतर हो जाएगा समय का बताइए। हमने अभी देखा था कि एक डिग्री देशांतर में होता है चार मिनट, तो बयासी डिग्री तीस मिनट को गुणा कर दो चार से, तो लगभग जो कैलकुलेशन है क्या आएगा, लगभग क्या पूरा पूरा पाँच घंटे तीस मिनट का अंतर आएगा। पाँच घंटे तीस मिनट का अंतर आएगा। और हमें पूर्व में सूरज हमारी तरफ से निकल रहा है, तो हम Greenwich mean time से पहले हैं। जब हमारे यहाँ सूरज निकलेगा तो वहाँ पे होगी रात, यानी कि हमारा जो समय है भारत का समय, भारत की मानक समय रेखा के हिसाब से साढ़े पाँच घंटे भारत का समय Greenwich mean time से अंतर्राष्ट्रीय मानक रेखा से साढ़े पाँच घंटे आगे है, यानी प्लस साढ़े पाँच घंटे हम इसको बोल सकते हैं। कितना आगे है? साढ़े पाँच घंटे आगे। देखिए पूरब से सूरज निकल रहा है, ये हमारी जीरो डिग्री मानक रेखा अंतर्राष्ट्रीय मानक रेखा है, ये भारत की मानक रेखा है, ये साढ़े पाँच घंटे आगे है। क्यों आगे है? Eighty two degree thirty minute multiply by four is equals to पाँच घंटे तीस मिनट। आपके समझ में आ गया होगा, ये मैंने आपको बता ही दिया है। पीछे मैं देख लेता हूँ कुछ नीचे है तो नहीं, नीचे कुछ नहीं है। पांच राज्यों से होकर गुजरती है, ये भी मैंने आपको बता दिया है कौन कौन से राज्य थे, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, झारखंड इसमें नहीं है, यही गलती आपसे एग्जाम में होगी, होगी तो वैसे तो नहीं होनी चाहिए। नैनी, प्रयागराज, मिर्जापुर कुछ भी लिखा हो, नैनी भी हो सकता है, प्रयागराज, इलाहाबाद, मिर्जापुर यहाँ से होकर गुजरती है। अब देखिए जो मैं आपसे क्वेश्चन डिस्कस कर रहा था, कितना मज़ेदार क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिल्ली के सबसे समीप के देशांतर पर स्थित है? इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर दिल्ली के सबके समी, सबसे समीप के देशांतर पर स्थित है? बेंगलुरु, नागपुर, हैदराबाद, पुणे। अब देखिए ना तो आपको दिल्ली का याद है देशांतर, ना इनमें से किसी का देशांतर याद है, और याद करना भी नहीं है। कहाँ तक याद करेंगे आप? याद नहीं करना है आपको, खाली मैप को देखना है। और अगर आपने मैप भी नहीं देखा तो मैंने जो आपको एक मैप दिया आपको खाली उसको देखना है, इसके बाहर कोई शहर नहीं आएगा। देखिए दिल्ली, यह है दिल्ली, दिल्ली से देशांतर लाइन है तो सीधी लंबवत लाइन होगी। दिल्ली से मैंने सीधी लाइन खींच दी, खींच दी भाइयों दोस्तों।
सीधी लाइन खींच दी। अब उसने हमें कौन कौन से शहर दिए, एक दिया बेंगलुरु, एक दिया दिल्ली। दिल्ली से तो रेफरेंस ही ले रहा है, ये बेंगलुरु दिया उसने, और नागपुर दिया और पुणे दिया। ये दिया ना, देख लेते हैं एक बार, नागपुर, पुणे, हैदराबाद और बेंगलुरु। उसने दिया हमें हैदराबाद, देखिए ये हैदराबाद है, पुणे दिया है, नागपुर दिया है और बेंगलुरु दिया है। बताइए जो दिल्ली से जा रही है हमारी देशांतर लाइन, ये जा रही है ब्लैक वाली लाइन जो दिल्ली से जा रही है देशांतर लाइन, कोई भी लाइन है हमें उसका नंबर नहीं चाहिए, कौन से नंबर की लाइन, ये क्या हो गया, सॉरी, जो लाइन जा रही है उस लाइन से निकटतम हमें ढूंढना है। निकटतम ही पूछा है ना क्वेश्चन में, समीप का देशांतर। देखिए निकटतम कौन सा दिख रहा है आपको, बेंगलुरु दिख रहा है, ये हैदराबाद भी दूर लग रहा है, पुणे भी दूर लग रहा है, नागपुर भी दूर लग रहा है, बेंगलुरु सबसे निकटतम देशांतर है दिल्ली का। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया बेंगलुरु। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। एग्जाम में कब पूछा गया क्वेश्चन, I S pre 2018 में। तो आपको देशांतर किसी का याद नहीं करना है, कर्क रेखा के आपको अक्षांश भी किसी का याद नहीं करना है। मैंने जो आपको ये मैप बना के दिया है, इस मैप को एक बार स्क्रीनशॉट लेके ध्यान से देख लीजिए, सारे शहर को एक बार लोकेट कर लीजिए, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। इन शहरों के बाहर से कोई भी शहर नहीं आएगा। देखिए क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित शहरों में से, निम्नलिखित नगरों में कौन सा कर्क रेखा से निकटतम दूरी पे है? कर्क रेखा से निकटतम वाला, कितनी बार देखिए क्वेश्चन, कहाँ कहाँ ये क्वेश्चन पूछा गया है। कर्क रेखा से निकटतम पूछ रहा है, अगरतला, जबलपुर, गांधीनगर, उज्जैन। अब देखिए इन सब के कर्क रेखा क्या है, अक्षांशीय विस्तार है। अब इन सब के अक्षांश तो आप याद करेंगे नहीं, आपको बस उनकी लोकेशन याद होनी चाहिए। देखिए अगरतला, जबलपुर, गांधीनगर और उज्जैन। देखिए जबलपुर यहाँ पे है, ये देखिए जबलपुर मैंने इसमें कहीं बनाया है, ये जबलपुर है, ठीक है, ये अगरतला है, ठीक है, अगरतला, जबलपुर, और क्या पूछा था उसने, और भी क्या दिया है क्वेश्चन में, गांधीनगर और उज्जैन। गांधीनगर देखिए बिल्कुल पास में है और ये उज्जैन काफ़ी दूर में है। अब देखिए आपको इन लाइनों से पता चल रहा है सबसे पास में कौन सा है। आपको कौन सा पास में लग रहा है, अगरतला पास में लग रहा है, जबलपुर पास में लग रहा है, उज्जैन पास में लग रहा है, गांधीनगर पास में लग रहा है। बिल्कुल गांधीनगर पास में लग रहा है। तो इसको उत्तर का आंसर, इसका प्रश्न का आंसर गांधीनगर ही है। अगर हम इसको बिल्कुल कैलकुलेट का कैलकुलेशन के हिसाब से देखें तो अगरतला से जो लाइन गुजरती है, देखिए अगरतला से जो लाइन गुजरती है वो है तेईस डिग्री पचास मिनट उत्तरी गोलार्ध, गांधीनगर से तेईस डिग्री तेरह मिनट, जबलपुर से तेईस डिग्री ग्यारह मिनट, उज्जैन से तेईस डिग्री नौ मिनट। देख रहे हैं आप दो दो डिग्री का अंतर है। तो और हमारी कर्क रेखा क्या है, तेईस डिग्री तीस मिनट। तो सबसे पास में कौन हो गया, गांधीनगर उसके सबसे पास में आएगा, ठीक है। लेकिन आप अगर इस मैप पे देखेंगे तो मैंने शहरों को उसी तरह से ड्रा किया हुआ है दूरी के हिसाब से। स्क्रीनशॉट लेके ये सारे शहर आप याद कर लीजिए।
ये देखिए, इस तरह क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है। यदि भारतीय मानक समय यामोत्तर पर मध्याह्न है, मध्याह्न मतलब बारह बज रहे हैं, तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होगा? यदि भारतीय मानक रेखा समय यामोत्तर है, भारत यदि भारतीय मानक समय यामोत्तर पर मध्याह्न है तो 120 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थानीय समय क्या होगा? चलिए इसको देख लेते हैं। कब आया क्वेश्चन? पीसीएस 2001 में आया। बहुत सिंपल है। देखिए, भारतीय मानक समय, भारतीय मानक रेखा क्या है? ये भारतीय मानक रेखा है बयासी डिग्री तीस मिनट, ठीक है, बयासी डिग्री तीस मिनट। हमसे पूछा गया एक सौ बीस डिग्री पूर्वी, तो बयासी डिग्री तीस मिनट को और एक सौ बीस डिग्री के बीच में गैप कितना है, समय हम तभी निकालेंगे। तो एक सौ बीस में से बयासी डिग्री तीस मिनट को माइनस कर दीजिए, माइनस करके आता है आपका सैंतीस डिग्री तीस मिनट, सैंतीस डिग्री तीस मिनट। और एक डिग्री हमने जान लिया कितना होता है, एक डिग्री देशांतर होता है चार मिनट के बराबर, तो सैंतीस डिग्री तीस मिनट देशांतर हो गया हमारा, चार से इसको गुणा कर दीजिए एक सौ पचास मिनट के बराबर। एक सौ पचास मिनट मतलब ढाई घंटा, एक सौ पचास मिनट मतलब ढाई घंटा। और भारत में कितना उसने बजा हुआ बताया, भारत में बता रहा है मध्याह्न है, मध्याह्न मतलब बारह बज रहे हैं दोपहर के। जब भारत में दोपहर के बारह बज रहे हैं तो एक सौ बीस डिग्री पे कितने बजेंगे? सिंपल सी बात है, भारत में बारह बारह बज रहे हैं तो एक सौ बीस डिग्री पे ढाई घंटे जोड़ दो, ढाई बजेंगे, साढ़े चौदह बजेंगे, तो इसका आंसर है साढ़े चौदह। सिंपल, समझ में आ गया? आई थिंक समझ में आ गया होगा। और अब हम उस सवाल का आंसर देख लेते हैं जो सबसे पहले जहाँ से हमने टॉपिक शुरू किया था। देखिए, दिल्ली का एड्रेस तो हमें पता था, अभी हम इसका एड्रेस ढूंढने निकले थे तो इसका एड्रेस हमें मिल गया है क्योंकि हमने देशांतर, देशांतर और अक्षांश पढ़ लिए हैं। इस बिंदु से हम किस बिंदु का एड्रेस ढूंढ रहे थे? हम इस बिंदु का एड्रेस ढूंढ रहे थे। इस बिंदु से जो बारह जो अक्षांश रेखा गुजरेगी वो है बारह डिग्री, और बारह डिग्री में भी उत्तरी है। जो देशांतर गुजरेगा वो है अट्ठासी डिग्री, और अट्ठासी डिग्री में भी ईस्ट है। तो इस जगह का पता जहां हमें लेटर पोस्ट करना था उस जगह का पता है उत्तरी बारह डिग्री, पूर्वी अट्ठासी डिग्री। ये जो जगह का पता है ये जगह का पता है जहाँ हमें लेटर भेजना है। आई थिंक मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ये ऐसे रेफरेंस पॉइंट हैं जो किसी भी जगह को धरती पे लोकेट कर सकते हैं। देशांतर और अक्षांश ऐसे इमेजिनरी लाइंस हैं जो किसी भी जगह को, चाहे वो समुद्र में हो, धरती पे हो, पहाड़ पे हो, हर जगह को लोकेट कर सकते हैं। उसको कैलकुलेट करके, कंप्यूटर में प्रोग्राम करके, प्लान करके किसी भी जगह का लोकेशन फीड की जा सकती है और उस चीज़ का, उस रेफरेंस लाइन का, इन कोऑर्डिनेट्स का हम बहुत जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे सैटेलाइट्स में, हमारे वेपनरीज़ में, हमारे प्लेन्स में, हमारे शिप में बहुत जगह इसका इस्तेमाल किया जाता है। इतने महत्वपूर्ण होते हैं हमारे latitude और longitude. मैं आशा करता हूँ आज की जानकारी, आज का टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। बहुत मेहनत लगती है मेरी एक मेरा मेरी बहुत मेहनत लगती है एक लेसन को बनाने में। अगर पसंद ना आया हो तो डिसलाइक भी ज़रूर करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कुछ गलत हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन।